नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं लेकर आया हूं आपके लिए general knowledge के 10 क्वेश्चंस, जो कि आपके दोस्तों आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चंस साबित होंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ कि यह वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में जो भी क्वेश्चंस मैंने लिए हैं वो केवल वैसे क्वेश्चंस हैं जो डिफेंस के एग्जाम में आते हैं। तो दोस्तों अगर आप डिफेंस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और आपके लिए यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम में निश्चित सफलता प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, भारत में सर्वाधिक वर्षा करने वाला स्थान है। भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान है। तो ऑप्शन हैं आपके, option A Cherrapunji, option B Shimla, option C Bikaner and option D Mawsynram. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर होगा ऑप्शन डी मावसिनराम। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपके लिए एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि भारत में सर्वाधिक वर्षा जो पहले होती थी वो चेरापूंजी में होती थी, लेकिन अभी चेरापूंजी में नहीं होती है, अभी होती है मावसिनराम में। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? भारत के किस राज्य में जाड़े के मौसम में वर्षा होती है? ऑप्शन हैं आपके, option A Kerala, option B Paschim Bengal, option C Orissa and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर होगा ऑप्शन सी उड़ीसा। जी हाँ दोस्तों, भारत के जो उड़ीसा राज्य है उसमें जाड़े के मौसम में वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए दक्षिण पश्चिम, ऑप्शन बी दक्षिण पूर्व, ऑप्शन सी उत्तर पूर्व एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्वेश्चन को एक बार आपको और बता दे रहा हूँ। क्वेश्चन है आपका, भारत के पश्चिमी समुद्र तट पर वर्षा किस मानसून से होती है? ऑप्शंस मैं आपके लिए बता चुका हूँ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए दक्षिण पश्चिम मानसून से। तो दोस्तों वीडियो में आगे चलने से पहले एक चीज़ आपको और बता देना चाहता हूं कि आपके लिए हमारे YouTube Channel ये जो ShivaOnlineClasses है इस पे general knowledge, current affairs के साथ साथ आपको गवर्नमेंट जॉब की नोटिफिकेशंस भी उपलब्ध कराई जाती है। तो अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इससे बेहतर चैनल कहीं पर नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले तो हम आपके लिए उस जॉब की नोटिफिकेशन देंगे, उसके बारे में आपको फुल डिटेल बताएंगे और फिर उसके बाद में उस जॉब की आपको तैयारी भी कराई जाएगी। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ पर है? ऑप्शन है आपके option A Bhopal, option B New Delhi, option C Dehradun and option D Nagpur. तो भारत के जो वन सर्वेक्षण विभाग है उसका मुख्यालय यानी कि दोस्तों हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है option A, option C Dehradun में। जी हाँ दोस्तों, भारत के वन सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत में वृक्षारोपण उत्सव जिसे वन महोत्सव के नाम से जाना जाता है के जन्मदाता कौन है? तो दोस्तों भारत में जो वृक्षारोपण उत्सव होता है जिसे हम वन महोत्सव के नाम से जानते हैं उसके जन्मदाता कौन है? तो ऑप्शन है आपके K M Munshi, option B Mahatma Gandhi, option C Vinoba Bhave and option D Jawaharlal Nehru. तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर होगा option A K M Munshi. तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपके लिए बता देना चाहता हूं कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। तो दोस्तों इस वीडियो की अगर आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वहां से जाके डाउनलोड कर लें। और दोस्तों आप हमें हमारे Telegram Channel से भी जुड़ सकते हैं जिस पर मैं बहुत ही अच्छी अच्छी पीडीएफ शेयर करता रहता हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, विश्व के कुल वन क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत हिस्सा भारत में है? विश्व के कुल वन क्षेत्रफल का हिस्सा कितने परसेंट भारत में है? ऑप्शन है आपके 2.82%, option B 1.9%, option C 2.11% and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर होगा आपका option A 2.82%। Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कब की गई थी? भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की स्थापना कहाँ की गई थी, कब की गई थी? तो ऑप्शन है आपके उन्नीस सौ पिचासी ईस्वी में, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में, ऑप्शन सी उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में एंड ऑप्शन डी उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में। तो भारतीय वन सर्वेक्षण विभाग की जो स्थापना की गई थी दोस्तों वो की गई थी उन्नीस सौ इक्यासी में। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य है। भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध राज्य कौन सा है? ऑप्शन है आपके option A Uttarakhand, option B Uttar Pradesh, option C Karnataka and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर होगा ऑप्शन सी कर्नाटक। जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक भारत में चंदन की लकड़ी के लिए प्रसिद्ध है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? भारत में दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन बी उत्तराखंड में, ऑप्शन सी बिहार में एंड ऑप्शन डी मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों भारत में जो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है वो कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश में। जी हाँ दोस्तों, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश में स्थित है। और दोस्तों अगर आप राष्ट्रीय उद्यान से अगर संबंधित वीडियो देखना चाहते हैं तो मैंने पहले ही एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने इंडिया के सभी राष्ट्रीय उद्यानों को शामिल किया है और उस वीडियो में मैंने आपके लिए बताया है कि वो जो उस उद्यान है, राष्ट्रीय उद्यान है, वो राष्ट्रीय उद्यान कब बना और उसमें कौन-कौन से जानवर रहते हैं और भी काफ़ी सारी डिटेल्स हैं जिसमें मैंने बताया है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उस वीडियो को भी चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का, भारत में कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? भारत में कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर टेन के ऑप्शंस होंगे option A Madhya Pradesh, option B Rajasthan, option C Uttar Pradesh and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। जी हाँ दोस्तों, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। तो ये थे हमारे आज की वीडियो के दस क्वेश्चंस। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूं इसी तरह से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस general knowledge के, जो कि आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।